नमस्कार आपका स्वागत इंडिया पबलिक खबर में और मैं हूँ आपके साथ अरजिता मिश्रा जारखन चुनाओं की तारीखों के एलान के लिए तमाम पार्टिया इस वक्त एक एक घड़ी गिन गिन कर इंतजार कर रही है लेकिन जिस सरह के खबरे फिरहाल सामने आ रही है उससे लगता है कि इलेक्शन की घोशना से पहले ही जारखन में बड़ा खीला हो सकता है जारखन बीजेपी में चल रही अंदरूनी धक्का मुक्की के बीच अब जेडियू के एक संभावित कैंडिडेट को लेकर पेंच बुरी तरह फस गया है जो बीजेपी और जेडियू दोनों के लिए ही काटा बन गया है और बात हम से मैं परा कर अटक गई है चुनावी मौसम में पाल्टियों में बड़े फेर बदल और आपसी मन मुटाओ कब गट बंधन तूटने की निव बन सकते हैं कुछ कहा नहीं जा सकता हाला कि आम तोर पर गट जोल तूटने की वज़ा ज्यादतर सीट शेरिंग कभी अपने प्रत्याशी लड़ाने को लेकर तो कभी वाजब सपोर्ट या विचारधारा ना मिल पाने के लिए होते हैं लेकिन जारखंड में इस वक जो हाला जेडियू और बीजेपी के बीच बने हुए हैं उससे लगातार बात बिगडती दिखाई दे रही है क्योंकि यहां की एक सीट पर जेडियू की तरफ से नीतीश कुमार के खासम खास नेता की उतरने के कयासों के बीच अब बीजेपी सांसद ने खुल कर विरोध के सुर बुलंद कर दिये हैं एंडिये के प्रमुक घटक दल जेडियू के करता धरता और बिहार के सीम नीतीश कुमार पूरी ताकत के साथ जार्खन विधान सभा चुनाओ लडने की तैयारी में है इसके लिए जेडियू ने जार्खन के कुछ बड़े नेताओं को पार्टी जॉइन कराई है इनमें सर्यू राय और राजा पीटर का नाम प्रमुक है जेडियू वैसे तो जार्खन में 11 से ज्यादा सीटों पर चुनाओ लडना चाहती है लेकिन अभी 3 सीटों पर उसकी पक्की दावेदारी नजर आ रही है इसमें एक सीट जमशेट पूर पूर्वी भी है जहांसे सर्यू राय ने पिछली बार बीजेपी नेता और मुख्यमंत्री रहे रगुबर दास को हरा कर कोई लांचल में तहलका मचा दिया था लेकिन इस बार सर्यू राय के खिलाफ धनबाद से खुद बीजेपी सांसर डुलू महता ने मूर्चा खूल दिया है डुलू महता और सर्यू राय के बीच की अदावत 2024 के लोकसभा चुनाओ में खुलकर सामने आई थी जब बीजेपी ने धनबाद से डुलू महता को चुनावी मैदान में उतारा और सर्यू राय डुलू का विरोध करने धनबाद पहुँच गए उन्होंने डुलू की प्रतीदवनवी कॉंग्रिस की उम्मीदवार अनुपमा सिंग को अपना आशिरवाद भी दिया था लेकिन धुलू महता ने बड़ी जीत हासिल की और सर्यू राय के लगातार क्यामपेणिंग करने के बावजूद अपना जहंडा बुलन किया वहीं अब बारी धुलू महतो की है सर्यू राय जेडियू में शामिल हो गए है और कहा जा रहा है कि अगर कोई बड़ा उलट फेर नहीं हुआ तो जमशेत पूर पूर्वी सीट से चुनाव लड़ेंगे इस बीच धुलू महतो के एक बयान ने जेडियू ही नहीं बलकि पूरी बीजेपी के लिए मुश्कीले बढ़ा दी है उनका साफ कहना है कि सर्यू राय जहां से भी चुनाव लड़ेंगे धुलू उनका विरोध करेंगे यहां आपको बता दे कि सर्यू राय 2019 के चुनाव से पहले बीजेपी में ही थे लेकिन बाद में उन्होंने स्तीफा दे दिया और रगुबर्दास के खिलाफ निर्दलिय चुनाव लड़ा रगुबर्दास इस समय उडिशा के राजयपाल है और सर्यू राय एंडिये के एहम सहयोगी नीतीश कुमार के काफी खास माने जाते हैं लेकिन यहां बीजेपी के लिए पेच इसलिए भी फसा हुआ है क्योंकि धुल्लू महतो कोईलांचल में अपना दबदबा रखते हैं 2024 की चुनाव में बीजेपी नेताओं की नाराजगी के बावजूद उन्होंने धनबात का चुनाव जीता धुल्लू महतो का सर्यू राए के खिलाफ मोर्चा खोलना कोई सामान्य बाद नहीं संजी जा रही जार्खन में महतो समुदाई की अबादी 15 फीजदी से भी ज्यादा है जिसका वोट परंपरागत तोर पर बीजेपी के खाते में जाता रहा है धनबात सांसर धुलू खुद आर्थिक तोर पर बेहत मजबूत और दबदवे वाले रवये के जाने जाते हैं ऐसे में पार्टी आला कमान ने अगर दखल नहीं दिया तो सर्यू राए के लिए इस बार मुश्किल हो सकती है यही नहीं बीजेपी के लिए मुश्किल इसलिये भी और बढ़ गई है क्योंकि जारकंड विधान सभा चुटाओं में जमशेत पूर पूर्वे विधान सभा सीट का बीजेपी के लिए काफी सरदर्द साबित हो रहा है सीट पर काफी सारे दिगज अपनी अपनी दावेदारी में लगे हुए है यहां तक की चर्चा ये भी है और कयास लगाये जा रहे है कि 2014 से 2019 के बीट जारकंड के मुख्यमंत्री रहे लगुबर दास अपने ग्रेह राज्य की राजनीती में वापसी करना चाहते है यहां तक की उडीसा के राज्य पाल लगुबर दास अपना इस्तीफा देकर इस सीट से अपनी दावेदारी प्रस्तुत करने की फिराक में है वही जेडियो गड़ बंधन के तहट सर्यू राय को भी इस सीट से मौका मिलने की संभावना है ऐसे में जमशेद पूर पूर्वी सीट को लेकर एक और एहम सवाल है कि यह सीट बीजेपी का गड़ रही है तो क्या बीजेपी जेडियो के लिए यह सीट छोड़ेगी सर्यू राय ने भले है 2019 में यह सीट छीन डी थी लेकिन बीजेपी यहां से जीतती रही है इस बीच पूर्व क्रिकेटर सौरफ तिवारी भी चुनावी मैदान में डेब्यू करने के लिए तयार है वो जनता के दीच है और लगातार संपर का भ्यान चला रहे है बीजेपी नेता अभहे सिंग भी इसी सीट से चुनाव लड़ने की तयारी में है अभहे सिंग बीजेपी में विले से पहले बाबुलाल मरांडी की पार्टी जार्खन विकास मूर्चा का हिस्सा रहे लिहाजा उनके दावे को खारिश करना भी बीजेपी आला कमान के लिए इतना आसान नहीं होगा ग़र करने वाली बात है कि जार्खन में विधान सभा चुनाओ 2024 को लेकर सियासी हलकों में हलचल है प्रदेश में चुनावी तारीखों की घूशना से पहले राजनीतिक पार्टियों ने अपनी कमर कसली है ये चुनाओ जार्खन की सभी एक्यासी विधान सभा सीटों के लिए होगा मौजूदा विधान सभा का कारेकाल पार जनवरी 2025 को समाथ हो रहा है इस बार भी हेमंत सोरेन की जार्खन मुक्ति मूर्चर और बीजेपी के बीच कड़ा मुकाबला देखने को मिल रहा है जे वी एम आजसू जैसे राजनीतिक दल भी एहम रोल अदा करते हैं इनी सब के बीच खबरे सामने आ रहे हैं कि जार्खन में विधान सभा चुनाओ 2024 की चुनावी तारीकों का एलान भी जल्दी होने वाला है चुनाव तारीकों की घोषना आठ अक्टूबर के बाद मानी जा रही है वह इससे पहले 2019 में 30 निवबर से लेकर 20 दिसंबर तक 5 चलणों में वोटिंग होई थी और इसके नतीजे 23 दिसंबर को आ गए थे जिसमें जारखन मुक्ती मोर्चा की जीत हुई थी और हेमन सोरे ने मुख्यमंत्री के तौर पर शपत ली थी जेडियों और बीजेपी के लिए कश्मकश भरे हालातों में आप देखना होगा कि बीजेपी और नीतीश कुमार इस लड़ाई को कैसे मैनेज करते हैं और नतीजों पर इसका क्या आसर पड़ता है फिलाल इस खबर में बस इतना ही इस पूरी एनालेसिस पर आपका क्या कह र बताएं देश और दुनिया की बागी खबरों के लिए बने रहें इंडिया पबलिक खबर के साथ हमारी यूट्यूप चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबान आप विल्कुल रभूले